हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त Chandrakant Kotecha. आ, कई सारे ट्यूटोरियल्स और रागों के आलाप बंदिश मैंने आपको ऑलरेडी दी हुई है, लेकिन कभी कभी कुछ लोगों की ये फरमाइश आती है कि सर हमें Ma to Pa transition में बहुत डिफ़िकल्टी होती है। तो आज हम बात करेंगे म से प और प से म आने जाने में जो डिफ़िकल्टी होती है, इसका क्या इलाज कर सकते हैं, इसके लिए क्या एक्सरसाइजेज है, कैसे कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं। पहले देखिए, काफ़ी लोग ये समझते हैं कि ये सा है, ये रे है, ये ग है और ये म है। अब यहाँ म में इतना ही खुला है और सब बंद करने से प बजेगा, और म और प, म और प, ये म आधा खोलते फिर प सब बंद करते हुए बहुत डिफिकल्टी होती है। यही प्रॉब्लम है आपका, यही है ना। तो देखिए हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। पहली बात, सा, रे, ग और म। म बजाते वक्त ऊपर का हॉल खुला रखना जरूरी है, आधा खुला आधा बंद। लेकिन कई लोगों को ये मालूम नहीं है कि जब आप म या ग बजाएं, ग या म, तो ये नीचे के होल सारे बंद रखने जरूरी नहीं है। आप इस पे सपोर्ट के लिए नीचे का होल एक या म म तक पहुंचते हुए दोनों होल भी बंद सक, बंद कर सकते हैं। तो क्या फिर म के बाद प बजाना बहुत इजी हो जाएगा। देखिए, ये म, ये म और ये प, म प, म प, ये ये नीचे वाले बंद। तो जब आप सा बजाए तो तीनों खुले रखिए। जरूरी यह है कि तीन होल तो खुले रहने ही चाहिए। जब आप रे बजाइए, फिर जब आप ग पे जाइए तो एक ऑलरेडी बंद कर सकते हैं यहाँ, क्योंकि ऑलरेडी ग के नीचे तीन खुले हैं ही, तो ये सपोर्ट के लिए आप बंद कर सकते हैं। देखिए, आप ग के बाद ये बंद करके कोई स्वर में चेंज नहीं होता है, तो ये बंद कर दिया सपोर्ट के लिए। जब म म पे आए म पे आए तो ये भी बंद कर दीजिए, दूसरा वाला भी, तो फिर म के बाद प तुरंत इजी रहेगा। अब देखिए इसकी प्रैक्टिस, ये सा में सब खुले हैं। अब ग पे आए तो एक बंद कर दिया, यहाँ पे कोई चेंज नहीं हो रहा है सर का। अब म पे आए तो दूसरा भी बंद कर दिया। अब प बजाओ, ग पे बजाएंगे एक बंद रहेगा, म पे म पे आएंगे दूसरा भी एक नीचे वाला बंद कर देंगे, ये ये वाला। तो नीचे वाले जब दो बंद रह गए तो फिर म के बाद प बजाने में बहुत इजी रहेगा।
तो ये बात ध्यान में रखनी है कि जब आप म के पास पहुंचे तब नीचे के एक या दो होल सपोर्ट के लिए बंद कर सकते हैं, ऊपर के तीन होल खुले रहने जरूरी है। सारे के सारे होल खुले रहने जरूरी नहीं है, इसलिए जब आप सीख रहे हैं तब, जब आ जाएगा उसके बाद जरूरी नहीं है। जब सीख रहे हैं तब आप ये कर सकते हैं कि जब ग के पास पहुंचे एक होल बंद कर दीजिए, म के पास पहुंचिए दूसरा होल बंद कर दीजिए, फिर तुरंत प बजाइए, म प म प म प, बहुत इजी रहेगा। अब इसकी कुछ एक्सरसाइजेज है जो आपको करनी है, इससे आपका म और प का ट्रांजिशन बिल्कुल इजी रहे, इजी हो जाएगा। तो देखिए, पहले ये ग, ये म, नीचे के दो होल बंद कर देते हैं, और ये प। तो ग म प सिर्फ यही बजाना है। अभी मैंने जो पहले टेक्निक बताई उसके हिसाब से हो गया। तो ये ग म प करना है। दूसरी जो एक्सरसाइज है वो उसका उल्टा है, प म ग प म ग। अब जब प बजाए तो ये ऊपर वाला होल आधा पहले से ही खुला रखना है। प म म में इतना ही खोलना है, प म ग प म ग। अब ये दो जो एक्सरसाइज है ग म प और प म ग, इसको आप डिफरेंट चार या पांच अलग अलग स्पीड में बजाइए। ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प ग म प, इस तरह से देखिए, कोशिश कीजिए और भी स्पीड करिए। तो इस तरह से आपकी स्पीड आती रहेगी और ग से म और म से प का ट्रांजिशन ट्रांजिशन इजी रहेगा। अब इसका उल्टा भी कीजिए, प म ग प म ग, स्पीड बढ़ाइए।
और बढ़ाइए और बढ़ाइए। तो इस तरह से ग म प और प म ग स्पीड बढ़ाइए। अब दूसरी तीसरी एक नेक्स्ट एक्सरसाइज है ग म प प म ग ग म प प म ग। इसको भी आप अलग अलग चार स्पीड में, एकदम एक्सट्रीम स्पीड में जहां तक आप बजा सकते हैं बजाइए। देखिए, तो इसको स्पीड बढ़ाइए और बढ़ाइए, ग म प प म ग ग म प प म ग ग म प प म ग ग म प प म ग, इस तरह से। और नेक्स्ट एक्सरसाइज है चार नंबर की, ग म प म ग म प म ग म प म, इसको भी अलग अलग स्पीड में बजाइए और बढ़ाइए, इस तरह से। अब आगे इसकी रिवर्स पांच नंबर की एक्सरसाइज, प म ग म प म ग म, यहाँ प पहले है, और स्पीड बढ़ाइए और बढ़ाइए। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट स्पीड में यही सारे एक्सरसाइजेस आप करते रहिए। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज है छह नंबर की, ग म प म प म ग म ग म प म प म ग म, दोनों एक साथ में, इसकी और स्पीड बढ़ाइए। तो इस तरह से ये अलंकार करना है। अब आगे का एक एक्सरसाइज है सेवन नंबर, रे ग म प म ग रे ग म प म ग रे ग म प म ग, इसको रिपीटेडली बजाना है, बार बार दस बार या तो बीस बार कंटिन्यूस बजाना है। स्पीड भी बजा के देखिए, स्पीड बढ़ाइए और बढ़ाइए।
तो ये सात नंबर की एक्सरसाइज है। फिर आठ नंबर है ग म प द प म ग म प द प म। स्पीड बढ़ाइए और बढ़ाइए। तो इस तरह से अलग अलग स्पीड में ये एक्सरसाइजेस करनी है। फिर आगे की है म प ध नि द प। नेक्स्ट एक्सरसाइज है दस नंबर, नी द प म प द नी द प म प द नी द प म। रिपीटेडली राउंड करना है इसका, राउंड बजाते ही रहिए और बढ़ाइए। नेक्स्ट एक्सरसाइज है ग्यारह नंबर, ध प म ग म प ध प म ग म प ध प म ग म प ध प। इसको रिपीटेडली राउंड बजाना है। ध प म ग म प ध प म ग म प ध प म ग म प ध प म ग म प। और बढ़ाइए। देखा ना, ये एक्सरसाइज बजाने से आपकी फिंगर भी फ्री हो जाएगी और Ma to Pa transition तो एकदम इजी हो जाएगा। अब नेक्स्ट है प म ग रे ग म। स्पीड बढ़ाइए और बढ़ाइए। तो ये एक्सरसाइजेस स्पीड बढ़ाने के लिए, फिंगर की एक्सरसाइज के लिए और Ma to Pa transition transition के लिए बहुत ही बेहतरीन है। अब और आगे दो एक्सरसाइजेस है, ये भी बहुत जरूरी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पूरी है सा टू सा। सा ग रे म ग प म ध प नि द सा। ये एक्सरसाइज करने से भी Ma to Pa transition transition अच्छा हो जाएगा। इसकी भी स्पीड बढ़ाइए।
और स्पीड बढ़ाइए, बहुत मजा आएगा ये करने में, अवश्य कीजिएगा। और भी एक एक्सरसाइज है, सा म रे प ग ध म नी प सा सा प नी म ध ग प रे म सा। इसकी भी आप स्पीड बढ़ा के देखिएगा कितना इजीली आप फिर बजा पाएंगे। तो ये कुछ चौदह एक्सरसाइजेस मैंने आपको दी हुई है। ये सारी एक्सरसाइज डबल हो जाएगी, अट्ठाईस हो जाएगी जब आप अट्ठाईस हो जाएगी जब आप म को तीव्र लेके यही एक्सरसाइज करेंगे। अब देखिए, पहली ग म प, नेक्स्ट दूसरी। तो ये सारी एक्सरसाइज चौदह शुद्ध म के साथ और यही सारी चौदह एक्सरसाइज तीव्र म के साथ, तो ये हो जाएगी टोटल अट्ठाईस एक्सरसाइजेस। ये सारी अट्ठाईस एक्सरसाइजेस आपको अलग अलग चार डिफरेंट स्पीड में अलग अलग स्पीड बढ़ाते हुए करनी है। तो अट्ठाईस इंटू फोर तो एक सौ बारह एक्सरसाइजेस हो जाएगी। तो ये एक सौ बारह एक्सरसाइज आप हर रोज़ सुबह शाम पंद्रह पंद्रह मिनट भी करेंगे तो अवश्य आपका Ma to Pa transition अच्छा हो जाएगा, बजाने में थोड़ी स्वीटनेस भी आएगी और फिंगरिंग की एक्सरसाइज भी बहुत अच्छी हो जाएगी। आशा करता हूँ आप ये करेंगे और आपकी जो प्रैक्टिस है बांसुरी की इससे अच्छी होगी, आपको बहुत लाभ होगा। और आप ये देख के मुझे अवश्य बताना आपको कैसी लगी। तो मैं आप, आपका दोस्त Chandrakant Kotecha आभारी हूँ, आपने मुझे देखा और सराहा। Thanks a lot, thank you very much, धन्यवाद।